हलो जैसे कि हमारा यह contest है कि वेस्ट को बेस्ट करना है हमने तो देखिए इसमें यह sprouts पड़े हुए थे कल मैंने बनाए थे और यह कुछ उबलावा दलिया है जो मैंने ब्रेक्पास्ट में बनाया था लेकिन थोड़ा बच गया था यह आम की गिटक है और यह कुछ दो पीस जो फॉरे कि उट Walk बनाओंगी और मैंने इसका नाम रखा है चतकारे बहार अब हम इसमें एंग्रित मूं को आज़ा होतो और यह इस दाले है अभी इसका जोलोगि इसने नगे तॉत यृस को पहले से ही नमक मिच था इसलिए हम मसाले उसी हिसाब से इसमें एड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी कर डाल रहे हैं और मैं इसमें डेड़ बड़ा चम्मच बेसं का मैं इसमें डाल दिया है और इसको धीनी आज पर ही हम भूनेंगे अब इसके इंदर ये सारे इंड्रीडियंस टाले हैं अब ये गड़्या भी से विड़ा जाएगा आधा चम्मच लाल मिट और अधा चम्मच नमक कड़ा लोगे आधा चम्मच बुरा हुआ चीरा है एक चोटा चम्मच मैं इसमें निवो कर अशाए और अब ये देखे पैन क को सचिपक नहीं रहा है इसका मतला ये तैयार हो चुका है अब गैस बन कर दो और इसे ठंडा होने के लिए रख भूंगे एक दही किटे पनाते हैं ये मैंने हंकर रखिवी थी अब इसको मैं इसमें सारे मसाले एड़ कर लोगी थोड़ा सा नमक थोड़ा सा ही काला नमक य ये मैं इसमें आधा चमद डालूंगी क्योंकि मुझे खट्टी मीठी चाड बनानी है तो में थी थोड़ी मीठी होनी चाहिए भुनावा जीरा वान फोर टी स्पूल मैंने लिया रहा है इसमें जीरा इसको मिक्स पर जाए अब ये मैं डिप्टर है ये बनके तैया है ये क इन कबाब को हम दीमी आज पास सिखने के लिए रखतेंगे अब हम इसको इस तरह से थोड़ा सा हिला लेते हैं अब हम हरे दनी की चक्नी बना लेते हैं तो ये कुछ पुपुदीने और धनिया के पत्ते हैं में पास ये तीन हरी मिर्ची है एक नीबू का रस तो मैं तीन च अब मैं चक्नी में दो चमच दही गडा लें और पाप्र से पीस करें हमारी चक्नी बन के त्यान रहा है ये रोल्स हमारे देखिए अब बन चुके हैं ये और अब इसी फ्राइट में में हम एक लेमन डिब बनाएंगे ये मैंने तीन नीबूलिये हैं कजूस निकाला है और अब मैं इसमें डाल दूएं चा चमच के करीब मैं इसमें चीनी डाल दूएं अब ये चिली फ्लेक्स हैं दो चमच इसमें चिली फ्लेक्स का लें कुछ ये पुदीने की पतियां है इन्हें में हल्ता तोड़के इसमें डाल दूएं काला नमाक भूना जीरा वन पोर टीस् अब हम को एक साल्सा बना लेटे हैं कि ये आम है ये कौन है अब इन्ने एक बाउल में खटा करना थोड़ा सा कुदीना, काला नमाख, थोड़ी से लाल मेच, तो चाट को खटन मिठा बनाना है, तो इसमें इसको थोड़ा मिठास देने के लिए मैंने सालसा बनाया है, अब यह हम इसमें अच्छी तहे से फोल्ड कर लेंगे, जिसे इंगों पर यह चत्नी हमारी चर सके, ज्य पहले हम धनी की चत्नी को अपनी प्लेट में गोल आकार देंगे, इस तरह से हम धनी चत्नी लगा देंगे, अब हम इस पर यह अपने कबाब रखते जाएंगे, इस तरह से हम अपने सारे कबाब सेट कर लेंगे, अब यह हमारी धनी के लिखता है, इसे हम अपने कबाब के पर रखेंगे, थोड़े से हमारे चिली फ्लेक्स के, कुछ ही हमारे पास धन्य के पत्ते हैं, इसमें इसमें, तो यह हमारी खट्की मिठी, चाट की बहार है, चटकारे बहार, जिसमें हमने वेस्ट को इतनी अच्छी तहें से बैस्ट रूप देखे, तया किया है, थैंक्यू